Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बना रहे हैं Apple juice, जो बहुत ही आसानी से हम ये घर पर बना सकते हैं। ये हम अपने बुज़ुर्गों के लिए अगर बनाना चाहें तो झटपट से तैयार होने वाली रेसिपी है फ्रेंड्स। तो आइए देखते हैं किस तरह से बनाएंगे हम ये जूस। तो ये मैंने दो एप्पल लिए हैं, इन्हें अच्छी तरह से धो कर साफ़ कर लिया है, बिल्कुल साफ़ सुथरे ये एप्पल हैं। और Apple juice बनाने के लिए हमें चाहिए एक सूती कपड़ा, बिल्कुल साफ़ सुथरा फ्रेंड्स कपड़ा होना चाहिए। तो ये कपड़ा हमने लिया है, कॉटन का कपड़ा है ये। और साथ में हमें चाहिए ग्रेटर, क्योंकि हम एप्पल को ग्रेटर से ग्रेट करेंगे। तो इस पैसा आ, सबसे पहले हम ये देख लें कि इसमें कहीं भी दाग नहीं होना चाहिए, ये सेब हमारे मतलब कि गंदे नहीं होने चाहिए। तो ये देखिए, ये मैंने एक सेब ले लिया है, इसे अच्छी तरह से हम अब काट लेंगे। और अंदर से भी ये दागी सेब नहीं होना चाहिए, बिल्कुल साफ़ सुथरा सेब होना चाहिए। तो पहले मैं एक सेब को काट कर ग्रेट कर लेती हूँ ग्रेटर की हेल्प से। तो इस तरह से अच्छी तरह से इसे हमें काट लेना है। और इसका छिलका काटने की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ग्रेटर से हमने ग्रेट करना है तो वो ऑटोमेटिकली छिलका अपने आप उतर जाता है इसका। हमारे जो बुज़ुर्ग होते हैं, जिनके दांत नहीं होते हैं या दांत काम नहीं करते हैं, तो उनके लिए ये बहुत ही बढ़िया होता है, क्योंकि डॉक्टर्स कह देते हैं कि इनको फ्रूट्स दो, तो वो फ्रूट्स खा नहीं सकते हैं। तो अगर हम उनके पास बैठकर इसी तरह उनको ताज़ा ताज़ा जूस अगर एप्पल का बना के देते हैं या अनार का बना के देते हैं तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं फ्रेंड्स। तो इसी तरह से हमने इसको ग्रेट करना है। देखिए, छिलका इसका अपने आप उतर जाता है, तो उसकी उसके लिए हमें स्पेशल उतारने की ज़रूरत नहीं है छिलके को। ये देखिए, देखिए अब इसी तरह से मैं दोनों एप्पल को इस ग्रेटर से ग्रेट कर लूँगी। ये देखिए, हमने ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। अब मैंने एक कांच का बाउल लिया है, देखिए ये नीचे रखा है मैंने, और उसके ऊपर ये मैंने कॉटन का कपड़ा रख दिया है और इसमें हम ग्रेट किया हुआ एप्पल डाल देंगे।
बहुत ही झटपट से ये तैयार हो जाता है जूस और बिल्कुल फ्रेश जूस बनकर तैयार होता है। और उनको बुज़ुर्गों को खाने में, एप्पल खाने में प्रॉब्लम भी नहीं होती है और इसी तरह से उनको हम ताज़ा जूस निकाल कर दे सकते हैं, चाहे वो सेब हो, चाहे अनार हो। तो इसी तरह से मैं इसको अच्छी तरह से स्क्वीज़ करके इसका जूस निकाल लूँगी और ये जो पल्प रह जाता है फ्रेंड्स, ये भी हमें फेंकना नहीं होता है, इसका हम आसानी से जैम बना सकते हैं। वो भी मैं आपको एक वीडियो ज़रूर बनाकर दिखाऊँगी कि किस तरह से हम एप्पल का जैम बना सकते हैं। तो ये वेस्ट नहीं जाता है। ये देखिए, हमने जूस इसका अच्छी तरह से निकाल लिया है। अब हम इसको गिलास में डाल देते हैं। गिलास में मैंने पहले से ही आइस रख दी है, आइस क्यूब्स रख दिए हैं, ये देखिए। अब हम इसको गिलास में डाल देते हैं। कितनी झटपट से हमारा ये जूस बनकर तैयार हो चुका है। आप भी इस तरह से घर पर आसानी से जूस बना सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम बुज़ुर्गों को ही ये जूस बना कर दें, अपने छोटे बच्चों को भी बना के दे सकते हैं। जो बच्चे सेब खाने में उनको प्रॉब्लम होती है तो वो आनाकानी करते हैं, तो उनको भी हम इस तरह से जूस बनाकर आराम से दे सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, तैयार है आपके लिए Apple juice. आप भी बनाइए इस तरह से अपने बुज़ुर्गों के लिए, अपने बच्चों के लिए, खुद भी पीजिए। झटपट से तैयार होने वाली रेसिपी है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है फ्रेंड्स, तो आप मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए। और जिसने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और इस तरह से अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आते रहूँ, आती रहूँगी। और आप मेरी वीडियोस ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलती हूँ दोस्तों एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।